नमस्कार प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम प्लस टू क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number one relation and functions की Miscellaneous Exercise के क्वेश्चन नंबर 16 को सॉल्व करने जा रहे हैं। बड़ा ही आसान सा है। क्या कहता है, लेट ए, ए कोई सेट है हमारे पास, 1 2 3 एलिमेंट है उसके, then number of relation containing 1 2 and 1 3, वो नंबर ऑफ relation जिसमें 1 2 एंड 1 3 होंगे, which are reflexive and symmetric. Reflexive भी होना चाहिए, सिमेट्रिक भी होना चाहिए, बट not transitive is. ऐसी कितनी relations बनेंगी? सॉल्यूशन हमारे पास ए सेट क्या दिया हुआ है, 1 2 3। तो हमें ऑर्डर पेयर जो बनाने हैं relations में, पॉसिबल ऑर्डर पेयर की अगर मैं बात करूं, पॉसिबल जो पेयर्स होंगे हमारे पास वो क्या-क्या होंगे। पॉसिबल पेयर्स लिख रहा हूं यहाँ पे, 1 1, 1 2, 1 3, 1 के साथ, फिर 2 1, 2 2 and 2 3, then 3 1, 3 2 and 3 3। ये पॉसिबल पेयर्स हैं हमारे पास, जो relation बनेगी इनमें से ही बनेगी, ठीक है। 9 है। अब इन्होंने ये कहा relation is reflexive as R is reflexive. Reflexive इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे 1 1, 2 2 and 3 3 belong to R, क्योंकि अगर वो रिफ्लेक्सिव है तो हमारे पास A A must belong to R. इसके बाद R is symmetric, R is symmetric, अगर सिमेट्रिक है तो हमारे पास ए बी अगर आर में बिलोंग कर रहा है तो बी ए बी बिलोंग करेगा उसमें। अब यहाँ पे कह रहे हैं उस relation में 1 2 होना चाहिए, सो 1 2 एंड 2 1 क्या करेगा उस relation में बिलोंग करेगा। आल्सो 1 3 है, 1 3 तो 3 1 भी relation में क्या करेगा, बिलोंग करेगा। ये एलिमेंट भी होंगे, ये एलिमेंट भी होंगे उसमें, ठीक है। अब इन्होंने और बोला कि ये ट्रांजिटिव नहीं होनी चाहिए relation, R is not transitive. देखिए अगर आपने यहाँ पे हम 2 3 वैल्यू ले लेते हैं, 2 3, तो हमारे पास हमें ये सिमेट्रिक बनाना है, 3 2 भी हमने वो क्या करना पड़ेगा, लेना पड़ेगा। और अगर हम 2 3 एंड 3 2 कंसीडर कर लेते हैं, if we, if we add 2 3 और 3 2, अगर हम एक भी ऐड कर लेते हैं तो दूसरे को भी ऐड करना पड़ेगा, then, then R becomes transitive.
तो वो ट्रांजिटिव बन जाएगी। इसका मतलब हमने टू थ्री और थ्री टू को छोड़ना पड़ेगा। सो relation, सो relation हमारे पास उसमें क्या क्या होगा, वन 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 टू इन्होंने बोला था वन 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 टू, इसके बाद टू वन वन टू है, टू वन टू टू ये भी होगा इसमें। इसके बाद one three one three three one and three three, सिर्फ यही एलिमेंट होंगे। One one two two three three हो गया, फिर उसके बाद वन टू एंड टू वन हो गया, वन थ्री थ्री वन हो गया, सिर्फ यही एलिमेंट होंगे। और कितनी बन रही है हमारे पास relation, there is only one relation, so there is only one relation having one two and one three. तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो बड़ा सिंपल सा था, सिर्फ हमने वो relation देखनी थी जो रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, बट ट्रांजिटिव नहीं है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।